Hello friends, welcome to my YouTube channel fundamental investor. इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम Ncc के बारे में बात करने वाले हैं। Ncc नागार्जुन कंस्ट्रक्शन कंपनी लगभग ये फाउंडर हो चुकी है 1978 में, वो भी फाउंडर है इसके एवीएस राजू। अगर बात करेंगे इस कंपनी में इतना अलग क्या है, क्यों इस कंपनी में आज स्टडी कर रहा हूँ। दोस्तों इस कंपनी में अपने इंडिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला का स्टेक है, लगभग 10% स्टेक है और लगभग उसकी वर्थ होती है 300 करोड़ से भी ज़्यादा। सो उन्होंने इतना बड़ा अमाउंट में इसमें अगर इन्वेस्ट किया तो लाइकली कुछ देख के इन्वेस्ट किया होगा। इन्होंने लगभग ये स्टेक 2019 के अराउंड लिया था, तब शेयर प्राइस इसकी 40 टू 50 के अराउंड चल रही थी। और अगर देखिए जाए अभी की ये शेयर प्राइस जो कि आज की जो क्लोजिंग है उसकी 87 है, मतलब यहाँ से लाइकली वो शेयर डबल हो चुका है, इनकी इन्वेस्टमेंट्स डबल हो चुकी है। उतनी भी बड़ी बात नहीं, तीन सालों में हमने कोई बहुत सारे शेयर जो कि साढ़े तीन महीनों में यहाँ पे 700% का रिटर्न जनरेट किया है बी ए पैक से, और बहुत सारे मल्टी बैगर्स हमने हमारे आंखों के सामने देखे। अगर आप अभी तक हमारे telegram channel पर ज्वाइन नहीं तो ज्वाइन हो जाएगा, आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये telegram channel है stock market इन्वे stock market fundamental investor करके, यहाँ पे देख सकते हैं ये जो बी ए पैक मैंने रिकमेंडेड किया था ट्वेंटी थ्री रुपीज़ पे, और अभी इसका शेयर प्राइस लगभग आज का दिन का क्लोजिंग है 167। सो लगभग अराउंड 700% रिटर्न जनरेट दिया इसने, और बहुत सारे शेयर्स भाई, एक ही की बात नहीं कर रहा हूँ मैंने, बहुत सारे शेयर। स्टील सिटी दो दिन में 38% का रिटर्न है, और वो भी 54 पे मैंने कहा था बाय करने को, और अभी उसके शेयर प्राइस लगभग 90 से भी ऊपर चली जा चुकी है दो, दो या तीन हफ्तों में ही। बहुत कम समय में यहाँ पे बहुत ज़्यादा शेयर्स मल्टीबैगर शेयर्स मैंने प्रोवाइड किए हैं। अगर आप अभी तक भाई चैनल को ज्वाइन नहीं किए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई साहब, आप वहाँ पे ज्वाइन करके एंजॉय कर सकते हो। अभी बात करते हैं Ncc के बारे में। आज के दिन में इसका जो परफॉर्मेंस रहा वो बिल्कुल बहुत खराब रहा है, ना कि इसी कंपनी का, बहुत सारी कंपनी आज डाउन चल रही है बिकॉज ऑफ बिग क्रैश। मतलब बिग क्रैश नहीं था, छोटा ही था करेक्शन, हम कह सकते हैं कि वो भी कहता है, मैं ग्रुप पे भी डाला था कि भाई छोटे छोटे करेक्शन होते रहते हैं बड़े बड़े बुल मार्केट में। सो ये करेक्शन है छोटा, यहाँ पे हमें डाउन में बाय करना चाहिए। डर से अगर मार्केट से भाग जाएंगे तो कुछ कमाएंगे नहीं। अगर बात करेंगे अभी शेयर में कितना डाउन है, लगभग 5% का डाउन हुआ है पॉइंट्स के हिसाब से, 4.70 इसका पॉइंट्स डाउन हो चुका है एक दिन में। अगर इसका प्रीवियस क्लोज देखेंगे तो प्रीवियस क्लोज से सीधा गैप अप डाउन हुआ था ये, उसके बाद कंटिन्यूअसली यहाँ पे गिरते चले गया। हमारे बहुत सारे शेयर्स आज अपर सर्किट में थे जो पेड मेंबर्स में मैं डालते रहता हूँ। आज दो मल्टीबैगर शेयर्स मैंने प्रोवाइड किए हैं, उसकी फीस लगभग 3000 है, वो भी पर वन ईयर, वन डे की इसके चार्जेस होते हैं सेवन टू एट रुपीज़। और अगर लोगों का प्रॉफिट देखेंगे तो वो ten twenty thousand rupees earning करते हैं भाई 2-3 लाख रुपए के कैपिटल से in a day. So it's very small charges because I have team, I need to pay them also. और अगर बात करेंगे Ncc के बारे में तो चलिए देखते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स और यहाँ पे उनके टेक्निकल्स भी देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक है, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो। हमारा दूसरा चैनल स्टॉक मार्केट ट्रेनिंग, वहाँ पे भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। वहाँ पे बहुत सारे एजुकेशनल वीडियोज़ मैं अभी डालने वाला हूँ। अभी सिर्फ दो डाला है, पर अभी यहाँ पे और भी यहाँ पे एजुकेशनल वीडियोज़ आएंगे। मार्केट कैप देखा जाए कंपनी का तो 5617 करोड़ का है, जो कि बहुत बड़ा है, अच्छी बात है। 92 से ये सेवेंटी, अ, एटी सेवन आ चुका है, यहाँ पे इसकी अभी प्राइस करेक्शन नहीं हुआ है, अभी वो आएगा, अपडेट हो जाएगा। अगर डे, लो एंड हाई देखा जाए इसका, सो एक दोस्तों एक चीज़ है यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जो मेरा इंडिकेटर, जो मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई इंडिकेटर बहुत काम का है, अभी कोई भी टेक्निकल एनालिसिस में आपको यूज़ करना है तो वो यूज़ कर सकते हो, ऐसा मैं कहता था हर में। सो इसमें बहुत ब्यूटीफुल एग्जांपल दिया है भाई उसने, कैसे लगभग 300% के रिटर्न जनरेट करके दिया उस इंडिकेटर ने। बहुत आपको एकदम स्मूथ बताऊंगा मैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर इसके हाई एंड लो देखा जाए तो ये सौ रुपये टच किया है, 27 का इसका लो है। अगर बात की जाए पीई इसकी तो वो बहुत ज़्यादा हाई है, 20 का है। मतलब यहाँ पे एक चीज़ पता चलती है कंपनी का अभी का share price over value trade हो रहा है। अब ये सिर्फ एक चीज़ से तो पता नहीं होने वाली, सिर्फ स्टॉक पीई से तो इतना मतलब पता नहीं चलेगा कि शेयर प्राइस बढ़ेगी या फिर घटेगी, क्योंकि इसमें कंपनी के प्रॉफिट्स भी देखने पड़ेंगे, बाकी चीज़ें भी देखनी पड़ेगी। अभी सबसे बड़ा इस पे एक, अ, प्रॉब्लम ये है कंपनी के साथ, इनकी जो प्रमोटर होल्डिंग है वो बहुत कम है, लगभग 19% है, 19.7%। प्लेस देखा जाए तो उसमें 16% है। यहाँ पे दो चीज़ें गलत है इस कंपनी में, ठीक है, इसे रिमार्क करिए और ध्यान में रखिए। इस कंपनी का जो डेप्ट है लगभग 1750 करोड़ का आसपास का है, पर कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो बहुत क्वालिटी है। मैं हमेशा कहता हूँ कि राकेश झुनझुनवाला ने कोई भी कंपनी अगर खरीदी है तो उसका फ्री कैश फ्लो चेक करते ही करते हैं। आ, मतलब जो मैंने राकेश झुनझुनवाला का अगर फिल्टर निकालोगे आप तो फ्री कैश फ्लो होना ही होना है प्लस में, और माइनस में तभी जाएगा, मतलब समझिए अगर वो होल्ड कर रहे हैं 10 सालों तक तो किसी साल गलती से माइनस में चले गया तो चले गया, नहीं तो वो जब खरीदता है तब उसका प्लस में ही होता है। अभी भी इस कंपनी का फ्री कैश फ्लो 685 करोड़ का प्लस में है। सो बहुत अच्छा खासा है, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर बात करेंगे डेप्ट, डेप्ट, टू इक्विटी, सो ये भी अच्छी खासी है, बहुत ज़्यादा नहीं है, पॉइंट फिफ्टी से भी ऊपर है, तो टेंशन की बात रहती है। ईपीएस कंपनी का बहुत कम है एज पर द पीई, तो मुझे लगता है कभी भी अगर आप कंपनी खरीद रहे हो सो उसका पीई हमेशा ईपीएस से कम होना चाहिए, बट यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे पीई ईपीएस से बहुत ज़्यादा है, लगभग five X, five hundred points, five hundred percent यहाँ पे उसका ज़्यादा है। तो यहाँ पे एक चीज़ है कि भाई कभी भी शेयर में कुछ भी गलत हो सकता है, I don't know. जैसे कि आज हुआ भाई, छोटे से, अ, करेक्शन में भी 5% टूटा है ये शेयर। 61 करोड़ शेयर्स मार्केट में अवेलेबल है, उसमें लगभग 19% कंपनीज वालों के पास है और बाकी बचे मार्केट में। सो सप्लाई की तो कोई कमी है नहीं, बात ही नहीं है। अगर ये करते क्या है वो जानना है तो देखिए यहाँ पे housing, road and building, bridges, flyovers, water supply and environment projects, railways, mining, power transmission, lining and immigration, बहुत सारे डेवलपमेंट्स के काम करते भाई, आपको पता है कंस्ट्रक्शन मतलब वही होता है, बाकी चीज़ें क्या करेंगे। और अगर बात करेंगे इनके मेन चीज़ के बारे में जो कि profit and loss statement, easy हम यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी ने 3 सालों में कुछ बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया नहीं है। इनका लगभग 9 का पी, अ, ईपीएस था, वहाँ से गिरकर 4 पे आ चुका है। अभी कहेंगे यार ये आदमी इतना ईपीएस के बारे में क्यों बात करता है, भाई ईपीएस पे ही सब कुछ है, earning per share it's a most important भाई। ये शेयर को और आपके अर्निंग्स को समझा देता है, मतलब ये नंबर से समझा देता है कि आपकी कंपनी एज पर कितना कमा रही है। और शेयर की प्राइस से हमें पता चलता है, ईपीएस और शेयर का प्राइस कोई भी देख लेगा ना, ईपीएस पी और शेयर का प्राइस कोई भी देख लेगा, जो मेरे वीडियोस पुराने से देखते आ रहे हैं उनको आराम से पता चलेगा कंपनी ओवर वैल्यूड है या फिर अंडर वैल्यूड है। ठीक है दोस्तों, कंपनी ने तीन सालों में कुछ बड़ी ग्रोथ की नहीं है। एक्चुअली ये तीन सालों में बहुत ज़्यादा माइनस में चले जा चुके हैं, लगभग 50% से भी ज़्यादा यहाँ पे माइनस में जा चुके हैं। कंपनी के यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन कुछ चेंजेस हुए हैं, twelve percent, twelve percent and this year also twelve percent. अगर इनके सेल्स के बारे में बात की जाए तो बारह हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़ थी, उसके बाद उतर गए लगभग आठ हज़ार नौ सौ एक करोड़, उसके बाद सात हज़ार नौ सौ पचास करोड़ के आसपास। अभी पर ईयर इनके प्रॉब्लम्स क्या हो रहे हैं, यहाँ पे इनके सेल्स घटते जा रहे हैं, फिर भी यहाँ पे शेयर प्राइस बढ़ रही है। इसका क्या रीज़न है ये भी आपको मैं बताता हूँ दोस्तों। पहले इस कंपनी के थोड़े से टेक्निकल देख लेते हैं। अगर बात करेंगे टेक्निकल्स के बारे में, सो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा इंडिकेटर है, जो कि ये लाइन देख रहे हैं आप, ग्रीन और रेड यहाँ पे आ रहे हैं, वो लाइन दिख रहे हैं आप। सो ये इंडिकेटर है, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, जब इंडिकेटर आप हमको अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ यहाँ पे बाइंग का ऑर्डर दे दे तो हमें बाय करना है। यहाँ पे अच्छा खासा वॉल्यूम भी था और बाइंग का ऑप्शन भी आया था, यहाँ पे ग्रीन आ गया था सिग्नल, तो यहाँ पे हम बाय कर सकते थे इजी, कोई दिक्कत की बात नहीं थी। इसके मैं क्या कहता हूँ, अगर इसमें सेकंड कैंडल पे भी बाय कर लेते, यहाँ यहाँ पे गया सेकंड कैंडल, तो थर्ड कैंडल पे बाय कर लेते तो वो भी लगभग थर्टी फाइव रुपीज़ पे आप बाय करते, बाय की पोजीशन बन जाती। और इसका उसके बाद का अगर टॉप देखा जाए कितने का लगा है, सो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ टॉप कितने का लगा है इस कंपनी में। हम्म, ये रहा, लगभग नाइन्टी नाइन रुपीज़ के ऊपर भी यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का टॉप लगा है। अभी आप बताइए, अगर आप उस टाइम भी थर्टी फाइव में खरीदते हैं तो अभी भी लगभग थ्री हंड्रेड परसेंट रिटर्न आराम से आपको जनरेट होते होते कि नहीं होते। बट दिक्कत क्या है लोगों की, लोगों को फटाफट मतलब आज के दिन में खरीदा तो कल के दिन में करोड़पति बनना, ये सबसे ज़्यादा मतलब बकवास स्टॉक मार्केट में। भाई आपको होल्ड करना पड़ेगा stock, holding is far better than daily buying and selling. ठीक है, मुझे लगता है यार इस कंपनी के बारे में मैं तो बहुत कुछ समझा दूं, पर क्या है ना लोग समझ नहीं पाते। स्टिल अगर कंपनी के बारे में बात करते हैं तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो पोजीशन यहाँ पे कट करने को कह रही है। लगभग आज के दिन में जो कैंडल स्टिक देख रहे हो आप वो बहुत ज़्यादा रेड है और यहाँ पे लगभग पिछले तीन चार दिनों से सबसे ज़्यादा यहाँ पे सेलिंग आज के दिन में हुई है। सो, यहाँ पे टेंशन की बात तो ज़रूर है। और ये जो हमारा इंडिकेटर है वो भी यहाँ पे क्लोज होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो ईवी जो ईवीएम है वो भी लगभग आसपास ही है स्टॉक के, मतलब जो कैंडल है उसके ऊपर जा रहा है। कभी भी ईवीएम अगर उसके ऊपर जाता है तो यहाँ पे बेरिशनेस शुरू हो जाता है। बस अभी देखना यह है कि कैंडल स्टिक को ये जो कैंडल स्टिक जो बन रही है वो इंडिकेटर को कितना ब्रेकआउट करती है। जैसे वो ब्रेकआउट करे हमें एग्जिट पोजीशन ले लेनी है या फिर शॉर्ट करना शुरू कर देना है। और अगर नहीं समझ रहे हो तो भाई आराम से बैठे रहो, जब तक ये ग्रीन कैंडल वापस ग्रीन अच्छा खासा इंडिकेटर नहीं बन जाता तब तक आपको इसे खरीदना नहीं है, तब तक पोजीशन ही नहीं बनानी है कोई। ठीक है, सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसके इंडिकेटर के बारे में आपको नहीं पता तो भाई मेरे दूसरे चैनल पे मैंने डाला हुआ है पूरा वीडियो, उस पर आप वहाँ पे जाके देख लीजिए। सो, मुझे लगता है कि यार मैंने बहुत कुछ समझा दिया है और हमने अभी भी कंस्ट्रक्शन में तो बिलीव में बहुत रखता हूँ, बट जो इसमें दे, टूट रहे ना भाई, इसके जो पैरामीटर जो इतने भयानक टूट रहे उससे मुझे थोड़ा थोड़ा डर लगने लग गया है। अगर बात करेंगे इनके फाइनेंशियल असेट्स की तो यहाँ पे देखेंगे 2013 में इनके पास लगभग 2800 करोड़ से भी ज़्यादा के असेट्स थे, वहाँ से गिर गिर के लगभग अभी 1400 करोड़ तक आ चुके हैं। पिछले साल से इस साल इन्होंने सिर्फ 4 करोड़ के असेट्स बढ़ाए, बट अगर इनके बोरोइंग के बारे में बात करते हैं तो बोरोइंग भी इन्होंने बहुत क्वालिटी कम की है और यहाँ पे रिजर्व्स भी बढ़ाए। ठीक है दोस्तों, तो अच्छी भी चीज़ें हो रही है, बुरी भी चीज़ें हो रही है। ठीक है, अगर बात करें क्योंकि इनके रिजर्व्स इतने बड़े नहीं ना, मतलब इस बहुत भी ज़्यादा एक्सपोनेंशियली नहीं बढ़े। ठीक है, 300 करोड़ के आसपास कुछ रिजर्व्स बढ़े, बट बोरोइंग भी इन्होंने लगभग 300-400 करोड़ की कम की है। यहाँ पे अगर देखे जाए फिक्स असेट्स भी लगभग इन्होंने कितने थे, बारह, बारह हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास के, छः सौ करोड़, बारह हज़ार छः सौ करोड़ के आसपास कुछ रिजर्व्स थे, वो लगभग ग्यारह हज़ार आठ सौ पे लाए, मतलब लगभग 800 करोड़ के असेट्स भी इन्होंने कम किए हैं। So it can be a very difficult for recommendation भाई कि अभी रिकमेंडेड क्या करे स्टॉक के बारे में, थोड़ा और कुछ रिजल्ट आए, थोड़ी और कुछ न्यूज़ आए अच्छी खासी, तब बात कर सकते हैं। But still my target is likely hundred rupees में टारगेट देख सकता हूँ, क्योंकि उसने लास्ट टच किया हंड्रेड रुपीज़ का, तो ईजी यहाँ पे टच हो जाएगा अगेन हंड्रेड रुपीज़। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो यार do like and subscribe to channel और शेयर भी करना ना भूलना, और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसे भी ज्वाइन कर लेना दोस्तों।